नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग basic proportionality theorem यानी thales theorem को प्रूफ करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। थ्योरम प्रूफ करने से पहले हमें कुछ बातें मालूम होनी चाहिए। वो बातें हैं कि अगर मेरे पास एक triangle है, मान लेते हैं ये एक triangle है ए बी सी, अगर मैं इसमें एक परपेंडिकुलर गिराता हूँ, इसे मान लेते हैं पॉइंट ई, तो इस triangle का जो एरिया होगा, area of triangle A B C, ये इक्वल होता है half into base into height. वैसे ये बात आपको मालूम होगी, मुझे पता है, लेकिन कॉन्सेप्ट आपको नहीं मालूम होगा। बेस किसे कहते हैं आपको पता है? बेस पता करने से पहले जानिए हाइट क्या होता है। हाइट वो लाइन है जो triangle में 90 डिग्री बनाए। हाइट ऐसा साइड है triangle में जो 90 डिग्री बनाए, मतलब ये हाइट है ए ई, इसे हम लोग हाइट कहेंगे या कभी-कभी एल्टीट्यूड भी कहते हैं। अब बेस जानते हैं क्या होता है। बेस ऐसी साइड होती है जिस पे हाइट गिरता है। ध्यान से देखिए, हाइट किस पे गिर रहा है? बीसी पे ना, तो हाइट जिस पे गिरता है उसे हम लोग बेस कहते हैं। तो बेस क्या होगा? बीसी होगा। ध्यान से देखिए, इसे हाइट कहेंगे क्योंकि ये 90 डिग्री बना रहा है, और ये हाइट जिस पे गिर रहा है उसे हम लोग बेस कहेंगे, यानी बीसी को क्या कहेंगे? बेस। तो इस कॉन्सेप्ट की हमें जरूरत पड़ेगी thales theorem को प्रूफ करने के लिए। अब हम लोग आते हैं दूसरे कॉन्सेप्ट पे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको बहुत ही ध्यान से समझिएगा। मान लेते हैं हमारे पास दो triangle ऐसे हैं जिनके बेसेस सेम हैं। ये मैंने दो triangle मान लिए जिनके बेसेस सेम हैं। बीसी इस पॉइंट को ए नाम दे रहे हैं, इस पॉइंट को डी। मेरे पास ऐसे दो triangle हैं ए बी सी और triangle बी डी सी। ध्यान से देखिए, ए बी सी triangle और एक बी डी सी, इन दोनों में एक कॉमन बेस है। बेस क्या है? कॉमन है। बेस कॉमन होने मतलब एक साइड कॉमन है। तो अगर ऐसा होने के बाद ये जो दोनों वर्टिसेस हैं वो ऐसी लाइन पे रहें जो इस बेस के पैरेलल हो, मतलब मैं अगर कहूं ये एडी वाली लाइन अगर पैरेलल है बीसी के, अगर ये एडी वाली लाइन पैरेलल है बीसी के, तो इन दोनों ट्रायंगल्स का एरिया आपस में बराबर होता है। Area of triangle ABC equal होता है area of triangle BDC। ये एक थ्योरम है, आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा, हो सकता है आप लोग उस थ्योरम को पढ़ के भूल गए होंगे। ये वही थ्योरम है कि जो एरिया होता है दो ट्रायंगल्स का जिनके बेसेस कॉमन होते हैं और जो उनके जो वर्टिसेस होते हैं वो सेम पैरेलल पे लाई करें तो उनका एरिया आपस में इक्वल होता है। आइए इसे फिर से समझते हैं। मैं दो triangle ऐसे ले रहा हूं ABC और BDC जिनका बेस कॉमन है। बेस क्या है? कॉमन है। दोनों triangle में बेस क्या है? BC है। और जो दोनों अपोजिट वर्टिसेस हैं ए और डी, यानी ये वर्टिसेस ए और ये वर्टिसेस डी, जिस लाइन पे अगर लाई करें वो लाइन अगर बेस के पैरेलल हो जाए, ये वर्टिसेस ए और वर्टिसेस डी किस लाइन पर है? ए डी वाले लाइन पे है ना, तो ये लाइन अगर इसके पैरेलल है तो इन दोनों ट्रायंगल्स का एरिया आपस में इक्वल होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है, बहुत इंपॉर्टेंट। फिलहाल thales theorem हमें प्रूफ करना है तो इस थ्योरम को हम लोग प्रूफ नहीं करेंगे, इसका सीधे यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग thales theorem यानी basic proportionality theorem का स्टेटमेंट समझेंगे। पहले जान लेते हैं स्टेटमेंट है क्या। If a line is drawn parallel to one side of the triangle intersecting the other two side, then it divides the two side in the same ratio. ये स्टेटमेंट है। आपको अगर स्टेटमेंट नहीं याद हो रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको थ्योरम समझ में बस आना चाहिए। थ्योरम क्या है पहले उसे समझते हैं। थ्योरम कहता है कि अगर हमारे पास एक triangle ABC है और इस triangle में अगर आप किसी एक साइड के पैरेलल कोई एक दूसरी लाइन ड्रॉ करें जो कि दोनों अदर साइड्स को दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही हो, मतलब अगर आप इस BC side के पैरेलल अगर एक लाइन ड्रॉ कर रहे हैं जो कि इस साइड और इस साइड को दो पॉइंट पे कट कर रहा है, मान लेते हैं ये दो पॉइंट हैं डी और ई, तब हम लोग पहले मान क्या रहे हैं जान लीजिए, ये साइड इसके पैरेलल है, पैरेलल के लिए मैं एरो लगाता हूं, ये साइड इसके पैरेलल है। तब Thales ने कहा कि जो इनके साइड्स का ratio है यानी AD by DB ये इक्वल होगा AE divided by EC के, ये इसके इक्वल होगा। फिर से समझते हैं, अगर किसी triangle में आप किसी एक साइड के पैरेलल कोई एक लाइन ड्रॉ करें जो कि अदर टू साइड्स को दो points पे कट कर रहा हो, तब जो उनके साइड्स का ratio होता है वो इक्वल होता है। मतलब AD को अगर आप DB से डिवाइड करेंगे तो वो इक्वल आएगा जब आप AE को EC से डिवाइड करेंगे। या हम लोग सिंपल कह सकते हैं ये जो चारों साइड्स हैं ये आपस में प्रपोर्शन में होंगे। ये जो फोर साइड्स हैं वो आपस में प्रपोर्शन में होंगे, इसीलिए इसका एक और नाम है basic proportionality theorem, क्योंकि ये चारों क्या हैं, प्रपोर्शन में हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है। हो सकता है आपको इस बार अपने बोर्ड एग्जाम में ये थ्योरम प्रूफ करने के लिए पूछा जाए। तो पहले जानते हैं प्रूफ क्या करना है। अभी मैंने आपको बताया क्या प्रूफ करना है। हमें क्या प्रूफ करना है कि ए डी, ए डी अगर हम लोग ए डी को डी बी से डिवाइड करेंगे, ए डी को डी बी से डिवाइड करेंगे तो ये जो इक्वल आएगा ए ई को जब हम लोग ई सी से डिवाइड करेंगे, जब हम लोग ए ई को किससे डिवाइड करेंगे, ई सी से। ठीक है, यही हमें प्रूफ करना है। अब जान लेते हैं गिवन क्या है हमें। हमें गिवन है कि ये जो डी है वो पैरेलल है बी सी के। डी क्या है, पैरेलल है बी सी के, यही हमें गिवन है। तो इसी का हम लोग फायदा उठाएंगे। तो इसके लिए हम लोग कुछ कंस्ट्रक्शन करेंगे। कंस्ट्रक्शन करेंगे हम लोग। कंस्ट्रक्शन क्या करेंगे आइए जानते हैं। हम लोग पॉइंट डी से इस ए ई पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे। पॉइंट डी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे ए ई पर, ये परपेंडिकुलर है, इसको नाम दे देते हैं हम लोग जी। ठीक है, तो हमने क्या किया, कंस्ट्रक्शन लिख लीजिए। हमने डी जी परपेंडिकुलर ड्रॉ किया ए ई के, ये कंस्ट्रक्शन है। हमने क्या ड्रॉ किया, D G perpendicular to A E. ठीक है, अब बताइए अगर मैं एरिया निकालूं triangle ए डी ई का, इस छोटे वाले triangle का अगर मैं एरिया निकालूं तो आप लोग जानते हैं क्या होता है, half into base into height. तो बेस बताइए क्या होगा और हाइट बताइए क्या होगा। हाइट मैंने भी आपको बताया, ऐसी साइड जो 90 डिग्री बनाए, तो यही वो साइड है जो कि 90 डिग्री बना रही है, तो ये डीजी हाइट होगा। तो मैं हाइट के जगह डीजी लिख दे रहा हूं। और बेस क्या होगा, जिस पे हाइट गिरता है, ये हाइट किस पे गिर रहा है, देखिए ऐसे गिर किस पे रहा है, एई पे ना, तो बेस क्या हो जाएगा, एई हो जाएगा। मैंने क्या फॉर्मूला यूज किया, half into base into height. इसमें अभी तक कोई दिक्कत आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, अब हम लोग एक और कंस्ट्रक्शन करेंगे। अब यहां से मैं एक परपेंडिकुलर चाहूं तो इस साइड पे गिरा सकता हूं। ये मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया पॉइंट ई से, तो हम लोग बोलेंगे इस पॉइंट को एफ नाम दे दे रहे हैं, तो हम लोग कहेंगे ई एफ हमने ड्रॉ किया है परपेंडिकुलर ए डी के। तो अब भूल जाइए इस लाइन को, ये डी जी वाले लाइन को भूल जाइए, डी जी वाले लाइन को भूल जाइए और triangle देखिए, ये ए है, ये डी है और ये ई है। इसमें आप लोगों ने एक और परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है ऐसे, है ना, यहाँ पे मिल रहा है एफ।
तो मैं इस triangle का फिर से एरिया निकाल सकता हूं। मैं लिखूंगा एरिया triangle ADE, ये क्या होगा, हाफ इंटू, अब बेस बताइए और अब हाइट बताइए क्या होगा। अब ये वाली साइड हाइट कहलाएगी ना, क्योंकि ये 90 डिग्री बना रही है, ये वाली साइड क्या कहलाएगी, हाइट। तो EF height हो गया। तो बेस बताइए क्या होगा, बेस आपका AD होगा ना, क्योंकि हाइट जिस पे गिरता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, बेस कहते हैं। तो बेस क्या हो जाएगा, AD। अब क्या करिए, इन दोनों को इक्वेट कर दीजिए, दोनों आपस में इक्वल होंगे ना भाई, ये क्वांटिटी इसके इक्वल है तो ये पूरी का पूरा चीज इसके इक्वल होगा, है ना। तो मैं ऐसा बताइए, ऐसे लिख सकता हूँ कि नहीं, अगर ये इसके बराबर है, अरे दोनों सेम चीज़ है तो ये दोनों भी आपस में बराबर होंगे। मैं ऐसा कहता हूँ half into A E into D G actually equal होगा half into A D into E F के। कह सकता हूँ नहीं कह सकता हूँ? अरे जैसे मान लीजिए लिखा हुआ है x is equal to four plus one और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ x is equal to two plus three, ये दोनों x same है ना, तो ये दोनों भी सेम होंगे, यानी फोर प्लस वन किसके इक्वल होगा, टू प्लस थ्री के। और सही भी बात है। तो उसी तरह ये दोनों सेम है, ये दोनों एरिया क्या है, सेम है, क्योंकि एक ही चीज़ लिखा है ना, area of triangle AD, area of triangle AD, तो ये दोनों सेम है तो ये दोनों भी सेम होंगे। तो ये हाफ से हाफ कैंसिल हो जाएगा, हमें मिलेगा क्या, A E into D G is equal to A D into E F, ये मिलेगा। इसे इक्वेशन वन मान लेंगे। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अब हम लोग कुछ और कंस्ट्रक्शन करेंगे। अब हम लोग बी और ई को ज्वाइन कर देंगे, बी और ई को क्या करेंगे, ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। अब मैं कहूं आपको ये triangle आपको दिख रहा है कि नहीं, DEB, DBE दिख रहा है कि नहीं आपको? तो मैं कह रहा हूं आप देखिए इन triangle DEB, ठीक है। मैं DBE को अलग बना देता हूं ताकि आपको अच्छे से देख सकें। ये वो triangle है जो मैंने देखने के लिए बोला है, DEB, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, इस triangle का हमें एरिया निकालना है। इस triangle का एरिया कैसे निकालें? ना तो इसमें हमें बेस गिवन है, ना ही हाइट गिवन है, क्यों, कुछ भी गिवन है ना, तो इसका एरिया कैसे निकालें? मुझे क्या निकालना है, area of triangle DEB, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, हमें हाइट गिवन है एक्चुअली, बस आपको देखने आना चाहिए। इस DB को एक्सटेंड किया गया ना F तक, इस DB को क्या किया गया, एक्सटेंड किया गया है F तक, और जब E और F को मिलाया गया है ये 90 बना है, देखिए ध्यान से, है ना, इसी लाइन को एक्सटेंड करके एफ तक ले गया गया है, तो मैंने एक्सटेंड करके एफ तक ले गया। अब देखिए हाइट इस triangle की क्या है, डी ई बी की हाइट क्या है। हाइट क्या होता है, जस्ट रिकॉल करिए मैंने क्या बताया था आपको। हाइट, हाइट एक ऐसी लाइन होती है जो कि 90 डिग्री बनाए, तो इस triangle में ये जो हाइट है वो बाहर बन रहा है 90 डिग्री, यही उसका हाइट होगा। Half into base into height, height क्या हो जाएगा, ई एफ। मुझे मालूम है आपको अटपटा लग रहा होगा कि हाइट triangle के बाहर कैसे बन रहा है, तो बिल्कुल हाइट जो है वो triangle के बाहर भी बन सकता है, ये कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। हाइट triangle के बाहर भी बन सकता है, लेकिन हाइट वही होता है जो 90 डिग्री बनाता है, तो हाइट क्या होगा, ई एफ होगा। तो मैंने half into base into height लिख दिया, हाइट ई एफ है, ठीक है। अब बेस लिखना बाकी है, तो बेस क्या होता है, जिस पे हाइट गिरता है उसे बेस कहते हैं। तब आप लोग कहेंगे ये एफ बी क्या है, बेस है, क्योंकि जो हाइट है वो किस पे गिर रहा है, एफ बी पे। लेकिन हमें बस triangle डी ई बी का ही एरिया निकालना है, बड़े वाले triangle का एरिया नहीं निकालना है। तो हम लोग बस बेस इतना ही लेंगे, डी बी ही लेंगे। फिर से ध्यान से सुनिएगा, बेस हमें चाहिए ना, बेस क्या होता है, हाइट जिस पे गिरता है उसे हम लोग बेस कहते हैं। तो ये जो हाइट किस पे गिर रहा है, इस पूरे लाइन पे गिर रहा है ना, ये हाइट, ये हाइट किस पे गिर रहा है, इस वाले लाइन पे। तो इस पूरे लाइन को हमें बेस कहना चाहिए, लेकिन हम पूरे लाइन को बेस नहीं कहेंगे क्योंकि हमें बस इतने का ही एरिया निकालना है, और जब इतने का ही एरिया निकालना है तो बस इतने को ही बेस कहेंगे, यानी बेस क्या हो जाएगा, डीबी। ठीक है, यहाँ आपको ये लाइन समझ में आई। अब हम लोग एक और लाइन ड्रॉ करेंगे, डीसी, ये कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं हम लोग डीसी। अब मैं आपसे कह रहा हूं कि अब आप इस triangle में देखें, डीईसी में, डीईसी में देखें, फिर से मैं इस triangle को अलग बना दे रहा हूं ताकि आप अच्छे से देख सकें। ये रहा डी, ये रहा ई, उसके बाद हमें सी तक जाना है, सी, ई और सी को आपस में मिलाना है। तो ये देखिए triangle है डीईसी, है कि नहीं है? बिल्कुल है, यही वाला triangle मैंने लिया ना डीईसी। इसका हमें एरिया चाहिए, एरिया ऑफ triangle डीईसी। ये भी half into base into height होना चाहिए, लेकिन फिर वही सवाल, ना तो इसमें हाइट गिवन है ना ही बेस गिवन है। लेकिन फिर से ध्यान से देखिए, इस ईसी को एक्सटेंड करके ले गया गया है जी तक, एक्सटेंड करके कहां तक ले गया गया है, जी तक, और डी और जी को मिलाया गया है तो 90 बन रहा है, है ना। तो फिर से वही कॉन्सेप्ट, हाइट क्या होता है, हाइट वो साइड जो कि 90 बना है, तो हाइट डीजी हो जाएगा क्योंकि वही 90 बना रहा है, तो ये डीजी।
हाइट के जगह मैंने डीजी लिख दिया। बेस क्या लिखेंगे? बेस क्या होता है? जिस साइड पर हाइट गिर रहा हो, तो ये हाइट किस पे गिर रहा है? जीसी पे गिर रहा है। तो जीसी आपका क्या होना चाहिए? बेस होना चाहिए। लेकिन हमें बस इतने का ही एरिया चाहिए, डीसी का ही एरिया चाहिए, पूरे का तो चाहिए नहीं। तो बेस क्या हो जाएगा? ईसी हो जाएगा। तो बेस के जगह मैं ईसी लिख दूंगा। ये बात आपको समझ में आ रही कि नहीं? क्यों मैं बेस जीसी नहीं ले रहा हूँ, क्यों बस ईसी ले रहा हूँ? क्योंकि हमें बस इतने का ही एरिया चाहिए। तो जितने का एरिया चाहिए बस उतने का ही हम लोग बेस लेंगे, यानी ईसी लेंगे। ईसी लिख दिया मैंने, ठीक है। अब पता है मैंने एक कॉन्सेप्ट यूज कर लिया जो पहले बताया था मैंने, half into base into height वाला। अब मैं दूसरा कॉन्सेप्ट यूज करूंगा कि दो triangle के एरिया आपस में इक्वल होते हैं अगर वो कॉमन बेस पे हों और उनके जो वर्टिसेस हों ऐसी लाइन पे हो जो बेस के पैरेलल हो, तो उनका एरिया आपस में सेम होता है। इस कॉन्सेप्ट का हम लोग यूज करेंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखिए क्या होने वाला है। मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं। मैं आपको एक फिगर ड्रॉ कर रहा हूं। ये रहा डी, ये रहा ई, क्योंकि अलग नहीं बनाऊंगा तो आपको दिखेगा नहीं। और ये triangle था DEC, DEB, ये triangle मैंने अभी आपको दिखाया DEB, और इसी से एक और triangle बना है DEC, बना ही नहीं बना है। ध्यान से देखिए, दो triangle को मैंने अलग अलग बना दिया, DEB, DEB, DEC, DEC। इन दोनों का एरिया सेम होगा, मैं ऐसा कह रहा हूं। क्यों सेम होगा मैं आपको बता रहा हूं। ध्यान से देखिए, दोनों ही triangle के पास कॉमन बेस है। ये जो बेस है वो कॉमन है कि नहीं है? दोनों ही triangle में, दोनों ही triangle में बेस कॉमन है, ठीक है। और ये जो वर्टिसेस हैं वो जिस लाइन पे मिल रहे हैं वो लाइन बेस के पैरेलल है। क्यों? बीसी पैरेलल है ना डीई के, बीसी पैरेलल है डीई के, ये तो क्वेश्चन में दिया ही था, थ्योरम में दिया ही था। तो ध्यान से देखिए, ये दोनों ट्रायंगल्स के पास कॉमन बेस है और जो उनके अपोजिट वर्टिसेस हैं वो उस लाइन पे हैं जो लाइन पैरेलल है बेस के। फिर से सुनिए, ये दोनों ट्रायंगल्स के पास कॉमन बेस है और जो इनके वर्टिसेस हैं वो वैसी वाली लाइन पे हैं जो लाइन पैरेलल है बेस के। तो यानी इन दोनों का एरिया आपस में क्या होगा? सेम होगा, ठीक है। तो मैं कह सकता हूं कि area of triangle DEB equal होगा area of triangle DEC के। इस वाले triangle का एरिया इस वाले triangle के एरिया के इक्वल होगा, ऐसा मैं कह सकता हूं नहीं? बताइए क्यों कह सकता हूं? क्योंकि दोनों triangle के पास कॉमन बेस है और जो उनके वर्टिसेस हैं वो जिस लाइन पे हैं वो लाइन पैरेलल है कॉमन बेस के, है ना। तो हम लोग लिखेंगे बाय थ्योरम, ठीक है। ये मैंने लाइन कैसे लिखा है, दोनों ट्रायंगल्स के एरिया क्यों आपस में इक्वल होंगे? क्योंकि दोनों ही triangle कॉमन बेस पे हैं, कॉमन बेस पे हैं और जो दोनों के वर्टिसेस हैं वो जिस लाइन पे हैं वो लाइन पैरेलल है कॉमन बेस के, इसलिए दोनों के एरिया आपस में सेम होंगे। ये मैंने कॉन्सेप्ट अभी आपको सिखाया था। तो मैं एरिया ऑफ triangle DEB के जगह ये वाली लाइन लिख सकता हूँ, half into DB into EF। क्यों? DB का मैंने वैल्यू रख दिया, ये था वैल्यू। अब इस DC का वैल्यू रख देंगे, एरिया ऑफ triangle DC का वैल्यू क्या है, half into EC into DG, यही है ना। अब ये ध्यान से देखिए, हाफ से हाफ कट रहा है तो क्या बचेगा, DB into EF is equal to EC multiply by DG, यही बच रहा है, ठीक है। इसे इक्वेशन टू मान लेते हैं। तो हमारे पास दो इक्वेशन निकल के आए, एक ये और ये एक ये। मैं थोड़ा सा प्रूफ अलग बता रहा हूं जो आपके बुक में दिया होगा, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, ठीक है। ये ज़्यादा आसान पड़ता है बाकियों के। अब हम लोग इन दोनों इक्वेशन को लिखते हैं एक बार। यहाँ पे लिख दे रहा हूँ मैं A E into D G equals to A D multiply by E F, इधर लिख दे रहा हूँ मैं D B multiply by E F is equal to E C multiply by D G, ऐसे लिख दे रहा हूँ। अच्छा बताइए, मैं इसको घुमा के लिख सकता हूँ? नहीं, मतलब इसको यहाँ पे लिख दूँ और इसको यहाँ पे, बिल्कुल लिख सकता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करना चाह रहा हूँ, इस वाले लाइन को यहाँ पे लिख रहा हूँ D B multiply by E F, और इस वाले लाइन को मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ E C multiply by D G, ठीक है। और दोनों इक्वेशन को मैं डिवाइड कर दूँ, मतलब यहाँ पे भी डिवाइड का साइन लगा दूँ, यहाँ पे भी डिवाइड का, ठीक है। तो कुछ फर्क तो पड़ेगा नहीं, ये दो इक्वालिटी से एक इक्वालिटी में बदल जाएगा। ध्यान से देखिए, डीजी से डीजी कैंसिल हो रहा है, ये ईएफ से ईएफ कैंसिल हो रहा है, तो आ क्या गया, A E by E C equals to A D by D B, और यही तो प्रूफ करना था। क्यों? ध्यान से देखिए अपना प्रूफ, यही तो प्रूफ करना था, है ना। तो क्या कॉन्सेप्ट मैंने यूज़ किया है प्रूफ करने के लिए, ये सीखना बहुत ज़रूरी है। मैंने पहले जो क्वेश्चन में बोला था वो किया। क्वेश्चन में बोला था आप एक लाइन लीजिए जो कि पैरेलल हो किसी एक साइड के, लिया, उसके बाद एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, फिर इस triangle का एरिया निकाला, फिर एक और परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, उसका एरिया निकाला। दो मैंने ट्रायंगल्स के एरिया निकाले क्योंकि दोनों ही triangle एक ही triangle है तो दोनों का एरिया आपस में इक्वल होगा, यानी ये वाली लाइन इसके इक्वल होगी तो हमें ये वाली लाइन मिल जाएगी। ठीक है, ज़्यादा कुछ है नहीं। जैसे आप इस थ्योरम को तीन चार बार कॉपी में खुद से लिखेंगे ना, पांचवी बार आप खुद से कर ले जाएंगे, आपको याद हो जाएगा ये थ्योरम। समझ तो आ ही रहा होगा। क्या करना है फिर से ध्यान से सुनिए। इस वाले triangle में दो बार एरिया निकालना है, एक बार इस हाइट से और एक बार इस हाइट से, और फिर दोनों को इक्वेट कर देना तो आपको ये वाली लाइन मिल जाएगी। फिर दो ट्रायंगल्स के एरिया फिर से निकालने हैं नीचे से, ठीक है, नीचे से दो ट्रायंगल्स के एरिया निकालने हैं, उनके लिए हम इस हाइट और इस हाइट को यूज़ करेंगे और फिर दोनों को इक्वल कर देना है। दोनों इसलिए इक्वल होंगे क्योंकि दोनों के पास कॉमन बेस है और कॉमन पैरेलल है, ठीक है, या कहें जिनके पास वर्टिसेस जो हैं वो उस लाइन पे हैं जिस लाइन के बेस पैरेलल है, ठीक है, तो इसलिए वो दोनों एरिया भी आपस में इक्वल होंगे। जैसे ही मैंने इक्वल किया तो हमें D B into E F equal to E C into D G मिल गया। ये वाली लाइन मैंने यहाँ लिखी, इस लाइन को मैंने उल्टा करके लिखा और फिर डिवाइड का साइन लगा दिया, तो डी जी से डी जी कैंसिल हो गया, ई एफ से ई एफ कैंसिल हो गया, हमें मिल गया A by E C, A D by D B. तो ये है प्रूफ। प्रूफ लंबा नहीं है, आप इसे दो से तीन बार खुद से जैसे ही लगाएंगे, खुद से प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये याद हो जाएगा और बड़े आसानी से आप लोग बोर्ड में इसे सॉल्व कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये थ्योरम समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।